हिंद विद्यार्थियों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल नौलेज पॉइंट पीसीम में आज किस वीडियो में हम आपको पढ़ाने वाले हैं परस्थनावली 6.4 और 6.4 का साथियों परस्थन संक्या एक से लेकर तीन तक कहल बताये जाएगा तो वी हम बोलते तो सही है लेकिन कोईश्चन में लिखने में कुछ दूसरा लिख जाता तो अगर गलती हो जाए तो उसको सुधार कर लिया किजिए आप सभी लोग कहीं एकाथ कोईश्चन में हमसे ऐसी गलती हो गई है तो इस पे आप लोग थोड़ा सुधार कर लिजिए हो सकत इसमें जो है AB का मान 1.5 से मी तथा DE का मान 1.4 से मी हो तो तिरभुज ABC और DEF के छितफलों का अनुपाद ग्याद कीजिए यानि प्रस्ण के अनुसार हमने एक तिरभुज ABC बना लिया और एक तिरभुज DEF बना लिया जिसमें इसकी एक भुजा 1.5 से मी है और इसकी एक भुजा 1.4 से मी है तो हमें कहरा है कि इस तिरभुज का छितफल और इस तिरभुज के छितफल का अनुपाद ग्याद कीजिए तो चलिए अब हम लोग इस प्रस्ण को हल करते हैं तो साथियों मैं यह आपको बता दूँ कि जो तिरभुज समरूप होता है तो उस छितफलो का अनुपाद जो होता है उस तिरभुज के छितफलो का अनुपाद जो होता है उनकी संगत भुजाओं के बर्गो के अनुपाद के बराबर होता है तो अब हम लोग इस प्रस्ण को हल करेंगे इस प्रस्त में साथियों जो चीत दिया गया है मैं उसको लिख लेता हूँ तो क्या चीत दिया गया है ध्यान से देखिएगा दिया है तिर्भुज A, B, C A, B, C समरूप है तिर्भुज D, E, F इस प्रकार जो दिया है मैंने उसको लिख लिया आप यहाँ पर बुझा इसमें दिया गयी मैं उसको लिख लेता हूँ तो A B बराबर हमारा देख़े पहले तिर्बज में A B कमान हमारा हमारा जो है 1.2 cm है देख़ें यहाँ पर मैंने 1.2 cm सेंटिमीटर लिख लिया उसके बाद दूसरी भुजा कमान हमारा दिया है इसमें डी इंका मान दिया है तो मैंने वन पॉइंट चार सेंटिमीटर लिए अब हम क्या करेंगे जो तिर्भुज के छेथफलों का अनुपात होता है मैं उसको लगा देता हूं तो यहां से मैंने लिख लिया देखिए तिर्भुज ABC का छेथफल बटे तिर्भुज DEF का छेथफल और यहां पर बटे में कर लिया है उसके बाद इनकी संगत भुजाओं के बरगों का अनुपात जो है बराबर होगा छेथफल के अनुपात की तो इस प्रकार से हमने लिख लिया अब यहा चार कर लीजीगा उसके इसका स्कोरायère है तो स्कोर कर दीजिएगा इस परकार से हमने स्कोराय लगा देखिया अब इसको घूल करते हैं सांथी हों हमारा जो है तो सिए यानि बर्ग करके भी निकाल सकते हैं या तो मैं इसको यहीं कैंसिल कर देता हूं देखे इसको काटेंगे साथियों तो यह हमारा छे से डिवाइड हो जाएगा और इसको काटेंगे तो यह साथ से डिवाइड हो जाएगा तो यानि हमारा जो आएगा वो आएगा छे बटे सा च्छे बटे साथ का स्कॉाइर आ जाएगा उसके बाद यहां पर हमारा जो मान आएगा च्छचवक च्छतिस और साथ सते वनचास यानि कि छेत्रफल कानुपात जो होगा हमारा वो 36 अनुपाते वनचास होगा अब हम लास्ट में लिख देंगे तिर्भुज ABC और तिर्भु तो इस प्रकार हमारा इस प्रस्ट का हल रहा आसा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रस्ट का हल समझ गए होंगे अगर आप इसका स्क्रीन सॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीन सॉट कर सकते हैं उसके बाद अब हम लोग चलते हैं प्रस्ट संख्या दूसरे पे साथी यह रह का छेथफल ग्यांत कीजिए प्रस्ण पूल मिलाकर उसी फार्मूले पर हल होगा तो चलिए अब हम लोग प्रस्ण को हल कर लेते हैं ध्यान पूर्बक समझेगा साथियों तो अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पर जो हमारा अनुपात दियाए भुजाओं का समरूप अनुपात दो अनुपाते तीन है इस परकार हमने लिख लिया अब हम वही तिर्भुज वही फार्मूला लगाते हैं साथियों अब हमने वही फार्मूला लगा दिया देखिए तिर्भुज पी क्यू आर का छेथफल बटे तिर्भुज ए बी सी का छेथफल और तिर्भु कमान हमारा दो है बटे यहां पर दो अनुपाते तीन दिया गया देख सकते हैं तो दो है एक मिनिट पीक्यू कमान दो है और एक मिनिट पीक्यू कमान दो है और एक मिनिट तीन है तो यहां पर मैं तीन रख देता हूं इस प्रकार और इसका बर्ग होता तो मैंने बर्ग लग है 48 तो बीकी वार का 48 दिया तो है हम पर 48 लिख लेते हैं यहां पर 48 बटे में तिरभुज ABC का छेद फल ABC का छेद फल इस परकार लिख लेते हैं अब यहां से हम पूरा इसको कल्कुलेट करेंगे तो 48 बटे तिरभुज ABC का छेद फल का छेद फल बराबर में साथियों आएगा हमारा बराबर में आएगा दो दुन यह चार और तीन कबर्ग 9 हो जाएगा अब इसका तिरशा गुड़ा कर देते हैं तो तिरशा गुड़ा करेंगे तो हमारा आएगा साथियों तिरभुज ABC का छेद फल गुड़े चार बराबर इसका गुड़ा 48 गुड़े 9 हो जाएगा अब उसके बाद चार हमारा इदर गुड़े में इदर आएगा तो बटे में हो जाएगा तो यहां से हमारा निकल कर आएगा तिरभुज ABC का छेद फल बराबर में 48 गुड़े 9 बटे में चार आजाएगा अब यहां से हम इसको डिवाइट कर देते हैं तो यह हमारा आजाएगा देखें 12 चुकड़ तालिस यहां पर हमारा बारा आजाएगा उसके बाद हमारा मान जो आएगा तिरभुज ABC का छेद का छेद फल बराबर यहाएगा बारा नावा 108 यहां एक सो आठ एक सो आठ और हमारा आएगा मान इसमें बर्ग सेमी बर्ग सेमी इस प्रकार मातरक लिख देंगे तो यह रहा इस प्रस्न का हल आसा करते हैं कि आप से वीडियो की इस प्रस्त का हल समझ गये होंगे तो अगर आप इसका screenshot लेना चाहते हैं तो screenshot कर सकते हैं प्रस्ण बहुत ही आसान और simple था अब हम लोग आते हैं प्रस्ण संख्या 3 पे साथियों यह रहा प्रस्ण संख्या 30 इसमें का गया दो समरूप तिर्भुजों के 6 त्रफल 36 बर्ग सेमी और 100 बर्ग सेमी है यदि बड़े अब हम लोग इस प्रस्ण को आये हल करते हैं तो यहां से प्रस्ण में जिस परकार कहा गया है मैंने उसमें उसका फिकर बना लिया एक त्रफल 100 बर्ग सेमी है दूसरे का 36 बर्ग सेमी है मैंने यहां पर लिख लिया अब हम यहां पर दिखाएंगे तिर्भुज ABC समरूप है तिर्भुज PQR के तो इस परकार समरूप है तो मैं लिख लेता हूं अब जो है वही फार्मूला लगाएंगे 6 त्रफलों का अनुपात उनक अबूजाओं के बर्ग के अनुपात के बराबर होता है यहां पर लिखेंगे तिर्भुज तो से मैं इस तिर्भुज जून दूसरा त्रहीत है कर दो साथियों बुजाओं का जो बर्ग होता है उसको भी लगा देंगे इसमें संगण बुजाओं का बर्ग क्या होगा साथ यह मुझा हमारा पी है 36 रख देता हूं बटे में तिरभुच ABC का छेटफल 100 है तो 100 रख देता हूं बराबर PQ PQ का मान हमारा एक जो है प्रस्न में कहा गया है कि ज्याद करना है यानि इसका मान हमें ज्याद करना है तो इसको हम ऐसे रहने देते हैं PQ बटे और AB का मन हमारा 20 कहा इस प्रस्त में देखे एक का भुजा का मन 20 कहा तो मैं इसको 20 मान लेता हूँ अब यहाँ पर रख देता हूँ 20 और इसका स्क्वाइर है तो स्क्वाइर लगा देंगे उसके बाद 36 बटे 100 36 बटे 100 बराबर PQ का स्क्वाइर अलग-अलग इसको कर देते हैं बटे 20 भी सही हैं आपका 400 होता है तो यहाँ पर 400 लिख दिया जाएगा तिर्शा गुड़ा कर दिया जाए तो यह हो जाएगा साथियों PQ का स्क्वाइर गुड़े 100 बराबर में यह हो जाएगा 36 गुड़े 400 तो PQ का स्क्वाइर बराबर 36 का गुड़ा अगर आप 400 में करते हैं साथियों तो आपका जो मान आएगा तो यहाँ जाएगा 6.24 के 4 हाथ है दो और फिर 4 तिहाएं 12 और 24 यानि 144 आ जाएगा उसके बाद PQ यानि इधर से स्क्वाइर हटाएंगे तो इधर अंडर रूट हो जाएगा 144 और 144 का जो बर्गमूल होगा साथियों वो होगा हमारा 12 तो यानि कि इस साथियों दूसरे दूसरे तिर्भुष के जो भुजा होगा वो हमारा कितना होगा 12 सेंटी मीटर आसा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रस्ट का हल समझ पाए होंगे अगर आप इसका स्क्रीन स्वाट लेना चाहते हैं तो इस स्क्रीन स्वाट कर सकते हैं तो आज का वीडियो इतना ही साथियों क्योंकि मैं आप लोग को जानते हैं कि मैं तिर्भुज में तीन तीन कुईश्चन ही हर परसनावली का पार्ट वाइस वीडियो बनाता रहता हूं तो आज का वीडियो इतना है वीडियो कैसा रहा कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय वारत साथ ही